बताते हैं लोग, हिंदू ही बताते हैं कि आपके जो भक्त प्रहलाद थे वो पिछले जन्म में ऐसे थे वैसे थे।
क्या बताते हैं? प्रहलाद पहले जन्म में ऐसे थे वैसे थे, मतलब कैसे थे?
हाँ जी। कह रहे उन्होंने गलत काम किया था, वो कुछ वो नहीं थे, अच्छे नहीं थे।
कौन बोलता था ऐसा?
ये बौद्ध धर्म कहते थे।
बौद्ध।
हाँ जी।
बौद्ध लोग अब अनेक धर्म वाले तो देखो कहेंगे, भारत, भारत के लोगों ने सबको बसाया भारत में, और अब देखो वही हमारे देवी देवताओं महापुरुषों को गालियां दे
तो उसका बुरा प्रभाव पड़ता है हमारे।
दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ बहुत ही इंफॉर्मेटिव है, क्योंकि आज की वीडियो में एक लड़की ने पंडित से बहुत ही अजीबो-गरीब सवाल किया कि दूसरे मज़ाहिब के लोग हमारे हिंदू अज़म का मजाक उड़ाते हैं, हमारी देवती देवताओं का मजाक उड़ाते हैं, यहाँ तक कि उनको गालियाँ भी देते हैं, तो ऐसे लोगों को हम किस तरह जवाब दें, हम उनको किस तरह रोकें। तो दोस्तों, पंडित ने उसका क्या जवाब दिया देखते हैं आज की वीडियो में। और दोस्तों ये भी देखेंगे कि डॉक्टर साहब ने इस बात को किस तरह एक्सप्लेन किया। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो के जानिब और देखते हैं dr_zakir_naik इस बारे में क्या कहते हैं।
लेंगे। ठीक है,
और एक प्रश्न ये है कि जैसे लोग आलोचना करते हैं भगवान की हमारे, तो उसका प्रभाव पड़ता है हमारे ऊपर, उसको किस तरह से दूर किया जाए?
ठीक है। कौन आलोचना करता है?
जैसे अलग-अलग प्रकार के धर्म, जाति।
तो अरम अलग-अलग प्रकार के धर्मों के लोगों के साथ आप बैठते उठते हैं, फिर
नहीं नहीं, ऐसे बताते हैं लोग, हिंदू ही बताते हैं कि आपके जो भक्त प्रहलाद थे वो पिछले जन्म में ऐसे थे वैसे थे।
क्या बताते हैं? प्रहलाद पहले जन्म में ऐसे थे वैसे थे, मतलब कैसे थे?
हाँ जी। कह रहे उन्होंने गलत काम किया था, वो कुछ वो नहीं थे, अच्छे नहीं थे।
कौन बोलता था ऐसा?
ये बौद्ध धर्म कहते थे।
बौद्ध।
हाँ जी।
बौद्ध लोग अब अनेक धर्म वाले तो देखो कहेंगे, भारत, भारत की ये बड़ी विडंबना रही कि भारत के लोगों ने सबको बसाया भारत में, और अब देखो वही हमारे देवी देवताओं महापुरुषों को गालियां दे रहे हैं, और फिर भी हम हिंदू लोग बर्दाश्त कर रहे हैं।
तो उसका बुरा प्रभाव पड़ता है हमारे
क्या करो, हम सहनशील लोग हैं। चलो उनका जवाब उनको मिल जाएगा, आप जवाब दिया करो।
ऊपर। और मैं
बोले जवाब दिया करो आप लोग।
हाँ हाँ जवाब देते हैं।
उन लोग तो खुद क्या करते हैं, उन लोग क्या करते हैं, चावल लेंगे यहाँ से उठा के यहाँ डालेंगे चावल, फिर यहाँ से यहाँ डालेंगे, बोलेंगे पाप कट रहे हैं। मूर्खों की तरह तो खुद करते हैं और हमें ज्ञान दे रहे हैं।
अच्छा।
वो लोग खुद चावल उठा के यहाँ से यहाँ डालते हैं, फिर यहाँ से यहाँ बोले पाप कट रहे हैं। तो ये खुद बुद्धू हैं, दूसरों को बुद्धू बनाएंगे।
हमें किसी भी गैर मुसलमान के खुदा को गाली नहीं देना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह अनाम में, सूरा नंबर 6 आयत नंबर 108 में, आप वो लोगों जिनकी वो पूजा करते हैं, जिन लोगों की वो अल्लाह के अलावा पूजा करते हैं, उनको आप गाली मत दो। जिन लोगों की वो पूजा करते हैं, इबादत करते हैं अल्लाह के अलावा, उन लोगों को आप गाली मत दो, नहीं तो जहालत में वो लोग अल्लाह सुब्हाना व तआला को गाली देंगे। तो हमें गैर मुसलमानों के भगवान को गाली देना हराम है। तो हमें कुछ नहीं कहना चाहिए, सिर्फ पूछना चाहिए ये कौन है, और वो हिंदू या वो गैर मुसलमान अपने आप अपना काम करेंगे। आपको उन्हें बुरा भला नहीं कहना चाहिए, इस्लाम में इजाजत नहीं है। लेकिन ये तो पूछ सकते कौन है ये, आपका गणेश कौन है, आपका भगवान कौन है। मुंह तो खोलो, हम मुंह खोलने से डरते हैं। और मैं जिस शहर में से आ रहा हूं बंबई, आपको शायद पता होगा उसकी फिजा कैसी है, पर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये गैर मुसलमान मेरी और इज्जत करते हैं। ये गैर मुसलमान जब मैं जाता हूं मेरी और इज्जत करते हैं। जब मैं जाऊंगा एयरपोर्ट के थ्रू, देखते ओ जाकिर साहब आए, वो इमीडिएटली ग्रीन चैनल के थ्रू जाने देंगे। जब मैं जाता हूं दुकान पे डिस्काउंट देते, कुछ लोग फ्री भी देते। अल्लाह की बात करने से किससे डरना, हक की बात करने से क्यों डरना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह बकरा में, सूरा नंबर दो आयत नंबर एक सौ बीस में, वलन तरदा अनकल यहूदु वलन नसारा हत्ता तत्तबिउ मिल्लतिहुम। ये यहूद और नसारा आपसे कभी भी खुश नहीं रहेंगे जब तक आप उनका मजहब नहीं कबूल करेंगे। अल्लाह ताला फरमाते सूरह बकरा में सूरा नंबर दो आयत नंबर एक सौ ग्यारह में, वकालू लन यदखुलल जन्नत इल्ला मन काना हूदन औ नसारा। अल्लाह ताला फरमाते हैं वकालू लन यदखुलल जन्नत इल्ला मन काना हूदन औ नसारा। वो लोग कहते हैं यहूद और नसारा, आप मुसलमान लोग कभी भी जन्नत में नहीं जाएंगे, आप कितनी भी अच्छाइयां करो, हर रोज सलाह पढ़ो, नमाज पढ़ो, हज के लिए जाओ, रमजान में रोजा रखो, ज़कात दो, आपके पेशानी पे नमाज के दाग हो, तब भी आप जन्नत में नहीं जाएंगे जब तक आप यहूद या नसारा नहीं बनेंगे। अल्लाह ताला फरमाते तिलका अमानियुहुम, ये बकवास है बकवास, कुल उनसे कहो हातु बुरहानकुम, आप अपना सबूत पेश करो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर आप सच्चे हो। अल्लाह ताला फरमाते जब भी कोई भी बड़े बड़े डींगे मारता है, बड़ी बड़ी बात कहता है, उनसे कहो कुल हातु बुरहानकुम, आप अपना सबूत पेश करो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर आप सच्चे हो। और ये ईसाई लोग ने, क्रिश्चियन लोग ने अपना सबूत, अपना बाइबल, कहते किताबुल मुकद्दस, बाइबल को 2000 से ज्यादा जबानों में पेश किया है। वो कहते हैं मेरी बाइबल ये कहती है, मेरी बाइबल वो कहती है, मेरी बाइबल ये कहती है, मेरी बाइबल वो कहती है। हमें क्या करना चाहिए? बाइबल को पूरा चाट लेना चाहिए। जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल हातु बुरहानकुम, उनको अपना सबूत पेश करने कहो। जब सबूत पेश करते तो क्या हमें मान लेना चाहिए? हमें जांच पड़ताल करना चाहिए क्या उनका सबूत सही है क्या गलत है। जब भी कोई आपको शनाख्ती कार्ड दिखाता है, आप देखते हैं वो सही है क्या गलत है। इसी तरीके से जब वो अपना बाइबल पेश करते हैं, कहते हैं कि यह अल्लाह का कलाम है, क्या हमें चाट लेना चाहिए उसे? हमें देखना चाहिए वो सही है क्या नहीं। कितने मुसलमान देख रहे हैं उनके बाइबल को? अल्लाह ताला कहता है उनसे पूछो अपना बुरहान लेके आओ, और वो अपना बुरहान, अपना बाइबल 2000 से ज्यादा जबानों में पेश किए हैं। आप जबान का नाम लो और उस जबान में बाइबल मौजूद है। अल्लाह ताला कहता है उनसे कहो कि अपना सबूत पेश करो। कोई मुसलमान बात नहीं कर रहा उनसे, उनके सबूत को हम देख रहे हैं क्या? अपनी बात तो छोड़ो, हम उनके सबूत की जांच पड़ताल नहीं कर रहे, लेकिन ये ईसाई लोग, क्रिश्चियन मिशनरीज, हमारे घर में, मुसलमानों के घर में दाखिल होके हमारा सबूत, हमारा बुरहान, हमारा कुरान हमारे खिलाफ इस्तेमाल करते, और हम मुसलमान मुंह भी नहीं खोल सकते। सारे दुनिया में हजारों लाखों क्रिश्चियन मिशनरीज दुनिया भर में फैले हुए, यूरोप से इंडिया में आ रहे हैं, अमेरिका से आ रहे हैं, स्विट्जरलैंड से आ रहे हैं, अपना देश छोड़ के और मुसलमानों के घर को खटखटा रहे हैं, और हमारा बुरहान, हमारा कुरान हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे और हम मुंह भी नहीं खोल सकते। ये क्रिश्चियन मिशनरीज हमारे घर में हमारे दरवाजे को खटखटाते और हमसे पूछते हैं, क्या आपके कुरान मजीद में लिखा है कि नहीं कि बाइबल अल्लाह का कलाम है? और अक्सर हम मुसलमान कहेंगे हाँ बेशक लिखा है। उनका अगला सवाल, तो आप बाइबल के ऊपर अमल क्यों नहीं करते? हमारे पास कोई जवाब नहीं। वो अगला सवाल पूछते हैं कि आपके कुरान मजीद में आपके आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कितने बार लिखा हुआ है? सारे कुरान मजीद में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र उनके नाम से कितने बार हुआ है कुरान मजीद में? आपको पता है तो आप कहेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र नाम से पांच बार हुआ है, चार बार मोहम्मद, एक बार अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनका अगला सवाल, ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र उनके नाम से कितने बार हो चुका है कुरान मजीद में?
आपको नहीं पता तो कहेंगे 25 बार। ईसा अलैहिस्सलाम का नाम कुरान मजीद में 25 बार आता है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सिर्फ 5 बार। उनका अगला सवाल, कौन बड़ा? आपके कुरान मजीद में जिसका जिक्र 5 बार आता है वो बड़ा कि जिसका नाम 25 बार आता है बड़ा? कौन बड़ा, 5 बार या 25 बार? 25 बार। आपसे सवाल पूछेंगे लेकिन जवाब नहीं देंगे, आपके जहन को मजबूर करेंगे सोचने पे।
तो दोस्तों ये रही आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती होंगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हमें आसानियाँ पैदा करने और आसानियाँ फैलाने की तौफीक अता फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।